हेलो स्टुडेंट्स, मुँछु सावल्यासर अने मारी योट्यूब चैनल सावल्यासर केमिस्ट्री टेनर मां आपनो स्वागत छे विद्यार्थिमित्रो 11 गैमिस्ट्री नू चेप्टर उष्मा गती सास्त्र जेना जे डबली नित्ना कोंसेप्ट नो आ टीटियल 4 एदलेके टेबल टॉप लेक्चर फोर छे विद्यर्थ्मित्रो लास्ट लेक्चर एड़के टी टी टील थ्री मा अपणे प्रणालीनी आंत्रिक उर्जाना फेरफार विशे अभ्यास करेलो जैमा कारियाने उष्मानों अभ्यास थायोतो जेने अंतर्गत आपड़े कार्याना प्रकार जेमा विद्धूत कार्याने यांत्रिक कार्यानों अभ्यास करेलो कार्याने उश्माना एकमो तेमाज तेनी वच्चेना सबन्नों अभ्यास करेलो अने तेव प्रांद विविद प्रकार ना कद फेरफार ने अनुरुब कारियाना सुत्रो नो पन अभ्यास करेलो आ लेक्चर मा एलेके टीटी एल फोर मा आपड़े अन्य जे उश्मा गतिकी यविधेयो बाकी छे तेनों अभ्यास करीशु कुल चार उश्मा गतिकी यविधेयो छे एक आंत्रीक उर्जा जेनों अभ्यास ए लास्ट लेक्चर सुधी पूरो थाई चुकियो छे बाकी रायात्रण एन्थाल्पी एन्ट्रोपी अन्य मुख्त उर्जा एनों अभ्यास आपड़े आ टीटी एल फोर मा करवा जही रहाँ छे तो शरुवात करिए सौधी पेलू टाइटल छे एन्थाल्पी आपड़े एन्थाल्पी एन्ट्रोपी न मुख्त उर्जा एनिंग जे पायानी महीती छे एनाथीज परीचित थाई रहाँ छे कारण के पायानी बाबतों जे छे एंसी क्यू स्वोल करवा मां खुबज अगत्यानी होई छे तो एन्थाल्पी नी व्याख्याई लखेली छ प्रणाली नी आंत्रीक उर्जा U ते मज तेना दबाण P ॅने कद विना गुणा का जेटली कारिया उर्जा नाकुल झत्था आने प्रणाली नी एन्थाल्पी प्रमाने नी व्याख्या छे, ए प्रमाने एनुँ सुत्र छे, आपणे व्याख्या ना सब्दो अने आ शुत्र ए बन्ने ने आपणे सर्खावीशु। सब्दो प्रमाणेज सुत्र छे, ना कूल जथ्था ने प्रणाली नी एंथाल्पी एज कहे छे, फरीथी प्रणाली नी आंत्रिक उर्जा यू, तेमज तेना दबाण पी अने कद वी ना गुणाकार जेकली कारिय उर्जा, ना कूल जथ्था, कूल केता सर्वालों, एटले बनने नों सर्वालों करिये, अने जे उर्जा नों जथ्थो, अपणे मिढविये, तेने प्रणाली नी एंथाल्पी गहे छे, आ पडिणाम, एक खास याद राग जो, एंथाल्पीनों सुत्र छे, प्रणाली नी अवस्था मां फिर्फार ने अनुरूप, एंथाल्पी एने दर्शावतु सुत्र डेल्टा एच बराबर डेल्टा यू प्लस डेल्टा पीवी निद्यार्थिमित्रो प्रणाली नी अवस्था बदलाए एटले अवस्था विधे मा फिरफार थाए आपड़े हमनाज वात करिये प्रमणे जितला पण उश्मा गतिकी या विधेवनों आपड़े अभ्यास करिये छे एटले डेल्टा एच फिरफार नों मतलब डेल्टा एटले एंथाल्पी अवस्था विधे छे प्रणाली नी अवस्था मा फिरफार थासे एटले अवस्था विधे माा फिर्फार थसे एले डेल्टा एच बराबर डेल्टा यू कांके एज इतला घटको धरावेचे बद्धा öमा फिर्फार आपने दर्शाओ पड़ एले डेल्टा यू प्लस डेल्टा चैनित्पा अचल होए ज़ा गाई representation बद्धा बिजो घटक अचल होए त्यारे पहला घटक नोँ फेर्फार एठले कि डेल्टा यू・ प्लस- पंछल गुनञाद yhtील्टा ब,- वत्त्ता बी अचल गुन्याद्या डेल्टा वू直接 delta H नुँ पर्णाव मडशे विध्यार्थिमित्रो आ विधान खुब बगत्यनू छे, कारण के एंथाल्पी ने व्याख्याइद करवा मावी, ए वास्तव मा अचल दबाने मुट्टा भागनी प्रक्रियाओ, ए खुल्ला पात्रमा अचल दबाने थती होए, तो ए अचल दबाने थती प्रक्रियाओ नो फिर फार, जेन्गे आपने क्यूं पी तरीके दर्सावी है, क्यूं ए उस्मा फिर फार, मिलवेली के गुमावेली उस्मा, उहीं बाजू मा नागव्योश्पी दर्सावी चे, यहनों मतलब प्रणाली नू दबाना चलड़ छे, ए ऋचल दबाने प्रणाली ये मिल्वेली गुमावेली उसमा एज वास्तव मा प्रक्रम दर्म्यान प्रणाली नो एंथाल्पी फिरफार छे अर्थ के अचर दबाने प्रक्रम थतु होई तो डिल्टा पी नू मुल्य सुन्या होशे प्रणाली नी एंथाल्पी नो फिर्फार दर्शावतु सुत्र छे एंथाल्पी नो एकम जूल, कि लो-जूल, कəलरी, किलो-कैलरी कुईपण ही शके सामनीरेटेसिये जूल, किलो-जूल, एकम वप्रातो हुए छे लाक्षैक्त ताओ, एकलेँ एंथाल्पी नी लाक्षैनिकत ताओ लेक्चर 3 सुधीमा आपने आंत्रीक उर्जा यू ने लगती तमाम अभ्यास ये आपड़े करी चुक्या छीए परंतु बाकी रहा त्रोण अवस्था विधे जेमाँ एंथाल्पी एंट्रोपी अने गिप्स मुक्तवूर्जा आ त्रोण अभ्यास आपड़े आ लेक्चर माँ करी रहा छीए तो अहीं चारे-चार अवस्था विधेओ छे आ चारे-चार उष्मा गतिकी ये विधेओ छे अने ते अवस्था विधेओ पण छे त्यार बाद लख्यू छे संयोजननी सर्जन एंथाल्पी ये मात्रात्मा गुण दर्मा छे विध्यार्थी मित्रो आब आबद ने खास ध्यान मा राखी शू के एंथाल्पी मात्रात्मा गुण दर्मा छे ववस्था विधेओ पण छे परन्तु सर्जन एंथाल्पी येविस पष्ट ता आपड़े करी छे एंथाल्पी नु निर्पेक्स मुल्य मापी शकातू नथी विध्यार्थी मित्रो आब आबद ने खास ध्यान मा राखी शू कानके एंथाल्पी नु मुल्य ये आंत्रीक उर्जा अन्ने दबाण अने कदना गुणाकार जितली कारिया उर्जा बन्ने उपर आधार राखे परांतु आफडे जानिया चिए के आंत्रीक उर्जानू निर्प्यक्स मूलिया मीलवी शकातू नथी, और या आंत्रीक उर्जा निर्पेक्स मूलया मीलवी शकातु, ऑन्ने तीन्थाल्पी मोनिलवी शकातू village this event. कान के आपड़े यह जानिये छी है के आंत्रीकूर्जानों अभ्यास करे हो त्यारे आपड़े दर्शा वेलू तेनी लाक्षनीक तामा क्या आंत्रीकूर्जा ए तापमानू पर आधारीत मुर्धर्म छे अथ्वा रासी छे तो जो आंत्रीकूर्जा तापमानू पर आधार तेमाज प्रणालीनु कद पण ए तापमानु पराधार रागतु होए, तो एन्थाल्पी पण तापमानु पराधार राखशे, एटले अहीं स्पष्ट विधान लख्यू छे, कि आंत्रीकूर्जा अने कद ए बन्ने तापमान आधारीत रासी छे, अत्वा गुणदर्म छे, तेथी एन्थाल्पी पण तापमान आधारीत गुणदर्मज छे, त्यार बाद अवस्था विधे छे, एन्ट्रोपी, अत्वा उश्मागती के विधे छे, एन्ट्रोपी, एन्ट्रोपी ने कैपिटल एस वड़े दर्सावाई छे, ते प्रणालीनी अव्यवस्थानू मा माप दंड पन कई शकाए, एटले प्रणालीनी अव्यवस्थाना माप दंड ने एन्ट्रोपी कहे छे, एवी व्याख्या थाई शके, प्रणालीनो एन्ट्रोपी फेरफार, दर्सावतु सुत्र, डिल्टा एस बराबर, एस अंतिम माइनस एस प्रारंपिक, प्रक्रम तो प्रणालीनी अंतिम अवस्थानी एन्ट्रोपी माथी प्रारंपिक अवस्थानी एन्ट्रोपी ने बाद करिये, तो प्रक्रम दर्म्यान प्रणालीनो एन्ट्रोपी फेरफार, डिल्टा एस, ये मिल्वी शकाए छे, जेने संग्नियात्म करिते, s f-s i, f केता final, final केता अंतिम, आई केता इनिस्यल, इनिस्यल केता प्रारम्भिक तेव प्रान आ परिणाम ए अगत्यनू छे एनने याद राखू जरूरी छे तेव प्रान डेल्टा एस बराबर Q रिवर्सिबल अपोन T ए पन एंट्रोपी फेरफार दर्शावतू सुत्र छे एकम Q रिवर्सिबल Q एटले उस्मा छे उस्मा ए जूल एकम मा अने नीचे छेदमा तापमान T छे एकम मा एटले एननों एकम थसे जूल प्रती केल्विन कैलरी प्रती केल्विन एकम पन अहीं आपने दर्शावी शक्किये छिए अहीं क्यू रिवर्सिबल जे छे एनी ओलखणा प्रमाणे आपी छे जा क्यू रिवर्सिबल बराबर टी केल्विन तापमाने प्रक्रम दर्म्यान प्रणालिये प्रती वर्ती रिते मेड़वेली के गुमावेली उश्मा विद्याटले मित्रो आ विधान एवु कहवा मागे छे के अहीं पुरोगामी प्रक्रियाथी जे टली उश्मानू शोशन थयुआ से प्रती गामी प्रक्रियाथी एतली ज उश्मानू उच्छ सर्जन थसे एटले के उश्मानू क्या व्याई न थतो होई, ए स्थिती मां आपणे उश्मानू जे मुल्य लिए छे ये क्यो रिवर्सिबल छे एटले स्पष्ट सब्दो आप्रमाने छे टी केलविन ताप माने प्रक्रम दर्म्यान, प्रणाली ये प्रती वर्ती रिते मिढवेली के गुमावेली उश्मा, एले के पुरोगामी अने प्रती गामी प्रक्रिया दर्म्यान मिढवाती के गुमावाती उश्मा, ए समान मुल् अनू लक्सिने एंट्रोपी फिरफार छे परन्तु राशानिक प्रक्रियानस अंदर्मा आपड़े वीचारुए तो डील्टा S बराबर निपज एंट्रोपी माइनस प्रक्रियकोनी संग्न्यात्मकरिते आपने लखी सकूए डील्टा S सबराबर परिणाम नूम्बर त्रण आपेलू छे बहुतिक अवस्था परिवर्तन ना संदर्ब माँ एंट्रोपी फेरफार विद्यार्थी मित्रों खुबज अगत्यनू कही शकाए एवो आ पाल्ट छे बहुतिक अवस्था परिवर्तन येटले के भौतिक स्वरूप जेने भौतिक कलापन कही शक्ये बहुतिक कलामा फेरफार थतो है परिवर्तन धतो है ए दर्म्यान एंट्रोपी नो फेरफार एक कई रीते आपड़े दर्शावी शक्ये तो अहीं सवथी पहलू जे विधान लख्यू छे एक खुबज अगत्यनू छे सामाने ते गलन बास्पन अवस्था परिवर्तन नी खटनाओ नियत दबाणे अने नियत तापमाने थती होई छे विध्यार्थिमित्रो आज ए बाबत अहीं लखी छे एने आपड़े एक सरल उदाहरन थी समझे दाखला तरीके बरफ तो बरफ इस फटीक में खन बरफ लेवानों छे काच जेवा बरफ इस फटीक में खन बरफ केवाई अने एनू पाणी मा रूपांतर थाए तो ए प्रवाही स्वरूप छे परन्तु आज ए प्रक्रिया छे ए जीरो अउन सेल्सियस जेटला अचर तापमाने थाई छे तो विध्यार्थिमित्रो आपड़े एउँ जाणिये प्रतिगामी प्रक्रिया तो अर्थे वो थसे के जिरो अन सेल्सियस जे टापमाने बरफ पण अस्तित्व धरावे उस्तितला करि इप्रावे ये नियत दबाने अने नियत तापमाने थती होई छे, तमें जोई शको छो आ तापमान नियत छे, अने जे नियत तापमान हसे, ते तापमान जेते घटनाने अनुरूप तापमान हसे, जेमके आ तापमान छे एने गलन बिंदु कहवाई, ए प्रमाने बास्पन, ए प्रमाने उर्ध्वपातन आवी कोई पन भौतिक अवस्था परिवर्तनिक घटना छे ए नियत तापमाने थती होई छे तेमाज नियत दबाने थती होई छे आथी उप्रोक्त पलिणाम बे मुझब विद्यार्थिमित्रों अहीं पलिणाम बे जे आप्यु छे डेल्टा एस बराबर क् प्रक्रम थतु होई एटले के आप भौतिक अवस्था परिवर्तन निक घटना नियत दबाने थती होई तो आज ए उश्मा छे एने क्यु पी तरीके दर्शावाई जे आपने इन्या समझावियू के क्यु पी एटले के नियत दबाने मेडवेली के गुमावेली उश्मा त अपने निया परिणाम नंबर 4 आपेलू छे हवे आ परिणामने आधारे आपडे गलन बास्पन उर्ध्व पातन आवी तमाम भौतिक अवस्था परिवर्तन नीजे खटना ओछे एने अनु लक्सीने एंट्रोपी फिरफारना स्व़ू पोजोई है अहीं क्योपी औने डिल्टा एच जे छे एनी उळवेली के गुमआवेली उश्मा छे जेने एन्थाल्पी फिरफार डिल्टा एच तरीके पण दर्सावाई छे आपने इन्याई बाबत नीस्पस्ता करी दिदेली छे अने तेथे QP बराबर Δेल्टा है लखेलू छे उप्रोक्त परिणाम 4 मुझब सौथी पहलू कैपिटल यह करी ने परिणाम लग्षी उप्रिणाम 9 डेल्टा एच गलन अपोन T, जहने पडिनाम नंबर 5 आपेलू छे, डेल्टा एच गलन एटले स्फटिक मही घनपदार्थ नी गलन एन्थाल्पी, अने कैपिटल T जे छे एस फटिक मही घनपदार्थ नी गलन बिंदु छे, कैल विनेकम मा, एटले के निर्पेक्स ताप मान तो विद्यार्थी मित्रो, कोईपण स्फटिक मही घनपदार्थ, एना गलन बिंदु जेटला नियत ताप मानेज एक घनमाथी प्रवाहिमा रुपांतर पामे छे, अने एज घटनाने गलन प्रक्रिया तरीके, अत्वा पिगलन प्रक्रिया तरीके उलखवामा आवे छे, अने ते प्रक्रिया ने अनुरूप प्रणाली ना एन्ट्रोफी फेरफार ने डेल्टा एस गलन तरीके दर्शाव मा आवे छे जेनुशुत्र, डेल्टा एस गलन बरावर डेल्टा एच गलन अपन टी थसे, एज प्रमाने डेल्टा एस बास्पन बरावर डेल्टा एच बास्पन अपोन T १ी वेद्यात्यमित्रो उत्कलन बिंदू जेटला नियत ताक माने प्रवाही नू बास्पमा रुपांतर थतू होए कि यारे ँंट्रोपी नो फेरफार, ड्ल्ता इह बासपन तरीके दर्सरावाई? ड्ल्ता हे बासपन बड़ाभर ड्ल्ता इच बासपन अपोन ती, पाई नाम नंबर छो ज्या डेल्टा एच बास्पन बराबर सुद्ध प्रवाही नी बास्पन एंथाल्पी अने टी ए सुद्ध प्रवाही नू उतकलन बिंदू कैल्वीने कम्मा विध्यारती मित्रो आपने हमनाज ए स्पष्टता करी के भवतिक अवस्था परिवर्तन ने लगती तमाम घटनाओ ए नियत तापमाने अने नियत दबाने थती होई छे तो अईया दरेक सुद्धर नी अंदर छेद माजे टी दर्साइवो छे ए नियत तापमान छे अने कैपिटल सी करीने त्रीजा प्रकारनो फवतिक परिवर्तन दर्सावतु प्रक्रम छे डेल्टा एस उर्धवपातन गननू सिद्धुज वायूमा यहले के बास्पकला मारू पांतर थाई ते घटना उर्धवपातन घटना छे तो डेल्टा एस उर्धवपातन बराब एस उर्धवपातन एन्थाल्पी तेमज टी कैपिटल टी एपदार्थनू उर्धवपातन बिंदु छे एपण केल्विनेकम मा छे एटले के उर्धवपातन बिंदु जितला नियत ताप माने नियत दबाण हेठल गन पदार्थनु सिद्धूज बास्पमारुपांतर ठाई ते घटना उर्धवपातन घटना अने आ घटना नों एन्ट्रोपी फेरफार एडिल्टा एस उर्धवपातन छे जे नू σुत्र निल्टा एस उर्धवपातन बराबाद डिल्टा एस विध्यात्यमित्रो आपणे जे उश्मागतिकिय विधियो नो अभ्यास कर्यों आन्त्रिकुर्जा, एंथाल्पी, एंट्रोपी, मुक्तवुर्जा आ तमाम ना अभ्यास साथे जे ते उश्मागतिकिय विधियो नी लाक्षनिक्ता नो पन अभ्यास कर्यों जरूरी छे तो बद्धाज उस्मागतिकीय विधेयो ए अवस्था विधेयोअ छें ⁽ 4 अवस्था विदेव पन छे, अने मात्रात्मा गुनदर्मा पन छे. एले ए बावते ए ओर उृष्मा गतिकिय वीदेव, यह अवस्था विदेव, पन छे एंथाल पीनू निर्पेक्स मुल्य पन मापी शकातू नथी एंट्रो पीनू निर्पेक्स मुल्य मापी शकाई छे परंतु मुक्त उर्जानू निर्पेक्स मुल्य पन मापी शकातू नथी एकले त्रण उस्मा गतिकी अवी धेयो एना निर्पेक्स मुल्य मापी शकाता नथी, परन्तु एक उष्मा गती की अवी धे एनू निर्पेक्स मुल्य मापी शकाई छे, अने एक कईू छे एंट्रोपी, एकले लख्यू छे एंट्रोपी नू निर्पेक्स मुल्य मापी शकाई छे, प्रमानित स्थिती माँ आ एक व्याख्या छे जेना खास ध्यानमा राखवी जरूरी छे प्रमानित स्थिती मा एक मोल सुद्ध पदार्थ नी एंट्रोपी ने तेनी प्रमानित मोल एंट्रोपी SM उपर डिगरीनु निसान छे ए प्रमानित स्थिती माटेनू छे तो प्रमानित मोलर एंट्रोपी कहे छे फरिथी प्रमानित स्थिती होवी जुईए एक मोल सुद्ध पदार्थ हो जुईए अने ए पदार्थ नी जे एंट्रोपी छे तेने ते पदार्थ नी प्रमानित मूलर एंट्रोपी कहे छे ताकमान वदता पदार्थ नी एंट्रोपी वदे छे पदार्थ के ता प्रणाली नी एंट्रोपी वदे छे तो आनिती विरुद विधान पन एकलू जो साचू छे के ताकमान घटता पदार्थनी एंट्रोपी घटे छे त्यार पचिनु विदान चे एंट्रोपी पथ विधे नथी तो स्वाभाविक छे के जे अवस्था विधे होई ए पथ विधे न होई अर्थ एवो थसे के पदार्थ नी एंट्रोपी ने अथवा प्रणाली नी एंट्रोपी ने प्रणाली नी प्रारंभीक अने अंतिम अवस्था साथेज सबंध होई छे परन्तु ते अवस्था प्राप्त करवाना पत एलेके मार्ग अथवा पद्धती साथे कोई सबंधोतो नथी एंट्रोपी फेरफार वडे प्रक्रियानी स्वयम भुईता जानी शकाए छे विद्यार्थी मित्रों उष्मा गती साथ्त्रनों बीजो नियम ए प्रक्रियानी स्वयम भुईता नक्की करतो नियम छे जेमां एंट्रोपी फेरफार वडे पन प्रक्रियानी स्वयम भुईता नक्की धाई शके छे एज रिते गिब्स मुक्त उर्जा ना फेरफार ने आधारे पन प्रक्रियानी स्वयम्पुईता नकी धाई शके छे त्यार बाद अंतिम उश्मा गतिकी यविधे जेनु नाम छे गिब्स मुक्त उर्जा जेनी संगन्या छे कैपिटल जी आम तो एनी व्याख्या आप्रमने आपी शकाए के प्रणाली नी एन्थाल्पी तेमज तापमान अने एन्ट्रोपी ना गुणाकार जेतली उश्मा ना तफावत ने समान उर्जा ने गिब्स मुक्त उर्जा कहें छे विदियार्थी मित्रों अहीं आपणे अपने शुत्र धर्शा विए जिए बराबर H माइनस TS तो açıl आ शुत्र जे ले आ व्याख्य प्रमाणे जे आ व्याख्या ने व्याख्या सब्दों अने आशुत्र स्र behavioral के प्रणाली नी एनथाल्पी गी तेमज तापमान अने एंट्रोपी ना गुणाकार जेतली उश्मा, T अने S ना गुणाकार जेतली उश्मा, तो विद्यार्थी मित्रो आपणे हमना एंट्रोपी माटे सुत्र आविरीते विचारिए, S बराबर Q by T, तो व्या T ने S ना गुणाकार माले लिए, तो Q is equal to S into T थसे अथ्वा T into S थसे, तो T अने S नो गुणाकार एं उश्मा छे, एम कई शकाए, एटले अहीं आपणे T अने S ना गुणाकार जेतली उश्मा, ना तफावत, तो H अने T S नो तफावत, ने समान उर्जा, एटले आ तफावत ने समान जे उर्जा होए, ए उर्जा ने आ प्रणाली नी एंथाल्पी H, तेमज तेना तापमान अने एंट्रोपी ना गुणाकार जेतली उश्मा ना तफावत, ने समान उर्जा ने Gips मुक्त उर्जा कहे छे, नियत तापमाने थता प्रक्रम माटे मुक्त उर्जा फेरफार, विद्यार्जी मित्रू, जो कोई प्र मुक्त उर्जा छे, ए अवस्था विद्याई छे, प्रक्रम थव्यों एनों मतलब अवस्था मा फेरफार थाओ, अने तेथी मुक्त उर्जा G, एमा पन फेरफार थाशे, डेल्टा जी बराबर डेल्टा ह माइनस, अवे अहीं, आपने आ प्रमाने विचारी शक्किए, डे डील्टा एस बद्याईस बद्याउं आपने विचारी ए तो इते आपने विचारी ए, अहीं आहीं आपने एसपरश्ट करिवेशे, अवे अवे नियत आपने प्रक्रम थाए, तो डेल्टा एनों मुल्य सुन्य होए. इतल्ला आ Beijशे, ए पकने माटे भिद्याउं GBT , इंस जीनू मुल्या दर्शा आवे छे इतला आपने लख्यू छे नियत ताप मने थता प्रक्रम माटे मुक्त उर्जा फेर फार डिल्टा जी बराबर डिल्टा एज माइनस टी डिल्टा एस जेने परिणम नुम्बर बे आपने लूँ छे हवे गिब्स मुक्त उर्जा नी लाक्षनिक दाओ तो सवथी पेलूज लख्यू छे ते प्रणाली नू अवस्था विधे तेमाज मात्रात्म गुण धर्म छे तो हमनाज आपने वाद करी के जेतला उष्मा गतिकी ये विधे ओ छे ये बद्दाज अवस्था विधे ओ पण छे अने मात्रात्म गुण धर्म पण छे हेच कटा एंथाल्पी नू निर्पेक्समूल्य मापी शका तू नथी अपने एंथाल्पी नी लाक्षनिकता roughiद्धन बणी कला इकले आहीं । आपले ढायेक्स मजल्य महतली ज़ों लिग। धजल्प्ब बाट को सब्सका सीभाहें, त congressionalभर्ठ-वेभर्श, कले senators ज़ो जो कोरीं। तमेस उत्र ने जुह ॆ रजा छो कि गिब्स मुग्त आ गा pepper बिडा अने ट्यार पछीनी लाक्षणिक्तता लखी छे इन्थाल्पी अने entropy इम बनने बदलाई छे अने तेथी मुक्त उर्जा जीपन बदलाई छे विद्यार्थी मित्रो तापमान बदलाता एन्थाल्पी अने एन्ट्रोपी एम बन्ने बदलाई छे आपड़े सुत्रा आप्रमाने जोईू G is equal to H minus T S अवे जो तापमान बदलाई तो एन्थाल्पी माँ पन फेरफार थाई छे एन्ट्रोपी माँ पन फेरफार थाई छे तापमान बदलाता एन्थाल्पी अने एन्ट्रोपी एम बन्ने बदलाई छे अने तेथी मुक्त उर्जा जीपन बदलाई छे मुक्त उर्जा फेरफार डेल्टा जी वडे प्रक्रियानी स्वयम भुईता नक्की थाई शके छे तो विद्यार्दिमित्रो प्रक्रियानी स्वयम भुईता नक्की करवा माटे एंट्रोपी फेरफार डेल्टा एस अने मुक्त उर्जा फेरफार डेल्टा जी इम बन्ने ए उश्मागती की विधेव ए अगत्यना छे उश्मागती सास्त्राना बिजानियम मा आ बन्ने विधेव ना फिरफारने आधारे प्रक्रियानी स्वयम भुईता ए नकी धाई शके छे जो डेल्टा जी बराबर सुन्य होई तो प्रणाली संतुलन मा होई छे एल्ले के प्रणाली ए पुरोगामी औने प्रतिगामी बन्ने विरुद्ध दिशामा समान रिते फेरफारानु भौती होई छे जेने प्रणाली नी संतुलन स्थितिक है चे उम फरिती बोलू छू जो देल्टा जी बराबर सुन्य होई तो प्रणाली संतुलन मा होई छे एटले के प्रणाली पुरोगामी औने प्रतिगामी यहीं बन्ने विरुद्ध दिशामा समान वेगथी ए फेरफार अनुभौती होई छे प्रक्रम अनुभौती होई छे त्यार बाद छेल्ली लाक्षन अने में, प्रक्रम दर्मेयान, खुब जगत्यानी लाक्षन इता in विद्यार्थिमित्रों, खास याद रांखीले जै प्रक्रम दर्मेयान प्रणाली नी मुक्तवgeon मा धत्तो घ्टाडों. अफ्ररक्रम दर्मेयान प्रादा धत्ता महत्तं कारियं जे लो होई छे. विद्वध्यार्तिमित्रों मुक्त उर्जामा थतो घटाडो एटले कही प्रक्रम दर्म्यान प्रनालीनी मुक्त उर्जामा थतो घटाडो ये प्रणाली द्वारा थता महत्तम कारिय जिटलो होई छे जेने आपड़े संग्न्यात्मक्रीते आप्रमने दर्शावी शक्ये एकले के डेल्टा जी बराबर माइनस डबल्यू महत्तम माइनस कारिय ने रून निशानी अहीं आपवामा आवी छे कारण के प्रणाली द्वारा थता महत्तम कारिय नी वाद थे छे प्रणाली द्वारा कारिय थाए त्यारे कारिय नी संगने रून लेवा मां आवे छे अने तेथी डिल्टा जी बराबर माइनस डबल्यू महत्तम आ परिणामने खास याग राखू जरूरी छे नवा वीडियो लेक्चर माँ